Hello students, ये Chapter 2 का आपका लास्ट टॉपिक है, that is difference between Henry Fayol and F.W. Taylor. तो एक बात तो आपको पता ही है कि Henry Fayol जी ने इन्होंने जो है जनरल Principles of Management दिए थे, वेयर F.W. Taylor इन्होंने जो है साइंटिफिक Principles of Management दिए थे। अब इसके बेसिस पे हम डिफरेंस पढ़ने जा रहे हैं। यहाँ पे जो है फर्स्ट कॉलम आपका बेसिस का है, second column Henry Fayol and third column is of F.W. Taylor. So starting with the first point of difference, first point is basis of formation. तो जो आपका फ्योल का प्रिंसिपल बना था वो प्योरली बेस्ड था उनके पर्सनल एक्सपीरियंसेस पे। तो जो Henry Fayol के पर्सनल एक्सपीरियंस थे, जो उन्होंने समझा था उस ऑर्गेनाइजेशन में, उस संस्था में रह करके, उसके बेसिस पे उन्होंने जो है सारे प्रिंसिपल्स बनाए थे। वेयरएज F.W. Taylor, इनका जो भी प्रिंसिपल था वो सारा जो है ऑब्जर्वेशन और एक्सपेरिमेंट्स के बेसिस पे था। इन्होंने अपने ऑर्गेनाइजेशन में रह करके जितने भी एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म किए थे, जो भी ऑब्जर्व किया था अलग अलग लोगों को, उसके बेसिस पे जो है इन्होंने अपने सारे प्रिंसिपल्स बताए थे। तो in simple words you can just think that Henry Fayol इनका पर्सनल एक्सपीरियंस जो भी बोलता था उसके बेसिस पे इन्होंने प्रिंसिपल्स बनाए, एंड F.W. Taylor इनका ऑब्जर्वेशन और इन्होंने जितने भी एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म किए उसके बेसिस पे इन्होंने प्रिंसिपल्स बनाए। नेक्स्ट पॉइंट is focus. तो यहाँ पर जो है, जो Henry Fayol का फोकस था ये था बिल्कुल इम्प्रूवमेंट पे, for improving overall administration of the organisation. ठीक है, मतलब कि improvement in the overall administration, जो भी एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड चीजें थी, Management से रिलेटेड चीजें थी, मैनेजर्स से रिलेटेड चीजें थी, वो सारी जो है Henry Fayol ने कवर की है। बेसिकली इन्होंने जो भी प्रिंसिपल्स बनाए हैं वो मैनेजर्स को ध्यान में रखते हुए बनाए हैं। वेयरएज F.W. Taylor इनका पूरा पूरा फोकस, पूरा पूरा कॉन्सेंट्रेशन था प्रोडक्टिविटी इंक्रीज करने में, किन की, वर्कर्स की प्रोडक्टिविटी इंक्रीज करने में। तो यहाँ पर आपको यही चीज समझनी है इस पॉइंट ऑफ डिफरेंस में कि Henry Fayol ने ये मैनेजर्स के लिए बनाया था एंड F.W. Taylor ने सारे प्रिंसिपल्स वर्कर्स के लिए बनाए थे। Point number 3, applicability. तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपका जो Henry Fayol का प्रिंसिपल है वो यूनिवर्सली एप्लीकेबल है। क्यों? क्योंकि वो जो है ज़्यादा फ्लेक्सिबल होता है, उसको हम ज़्यादा जगह यूज कर सकते हैं।
लेकिन जो आपका F.W. Taylor का प्रिंसिपल होता है, टेक्निक्स होती हैं, वो लेस फ्लेक्सिबल होती हैं एंड इनको जो है हम सिर्फ स्पेशलाइज सिचुएशंस में यूज कर सकते हैं। हर जगह जो है हम F.W. Taylor की टेक्निक्स यूज नहीं कर सकते, क्योंकि इन्होंने ज़्यादातर वर्कर्स को ध्यान में रखते हुए सारी टेक्निक्स और सारे प्रिंसिपल्स बनाए थे। पॉइंट नंबर 4, पर्सपेक्टिव। ठीक है, पर्सपेक्टिव में आप देख सकते हो जो भी हेनरी फेयोल ने प्रिंसिपल्स बनाए थे वो टॉप लेवल Management को ध्यान में रखते हुए बनाए थे, मैनेजर्स को ध्यान में रखते हुए बनाए थे। लेकिन जो F.W. Taylor थे इन्होंने जो है लोअर लेवल को, शॉप फ्लोर लेवल को ध्यान में रखते हुए सारे प्रिंसिपल्स बनाए थे। Next point is personality. तो यहाँ पर जो है हम हेनरी फेयोल की पर्सनालिटी के बारे में बात करते हैं। वो जो है प्रैक्टिशनर थे and known as the father of general management. ठीक है, तो यहाँ पे हेनरी फेयोल को हम प्रैक्टिशनर के नाम से जानते हैं कि वो प्रैक्टिशनर थे एंड ये चीज आपको ध्यान रखनी है, फादर ऑफ जनरल Management अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे तो आपको जो है हेनरी फेयोल का नाम मेंशन करना है। हम F.W. Taylor के कॉलम में देखते हैं। अब यहाँ पे लिखा है scientist and known as father of scientific management. तो यहाँ पे आप देख सकते हो, आपको समझ में आ रहा होगा कि F.W. Taylor he was scientist, ठीक है, एंड इनको जो है फादर ऑफ साइंटिफिक Management बोला जाता है। ये चीज आप ध्यान रखोगे, हेनरी फेयोल में जनरल Management और F.W. Taylor में scientific management. Next point is human element. यहाँ पर जो है आप देख सकते हो जो आपके हेनरी फेयोल हैं, इन्होंने ह्यूमन एलिमेंट को ज्यादा इंपॉर्टेंस दी है, इन्होंने बहुत ज्यादा ह्यूमन बींग्स को इंपॉर्टेंस दी है। इनके जितने भी प्रिंसिपल्स हैं वो ज्यादातर जो है ह्यूमन बींग्स के अराउंड जो है रिवॉल्व करते हैं। जैसे आप देख सकते हो principle of equity, initiative, stability of tenure of personnel, ठीक है, डिवीजन ऑफ वर्क, या फिर आप कोई भी उठा लो आप इनके प्रिंसिपल, आप देख सकते हो कि उसमें ह्यूमन एलिमेंट, ह्यूमन बींग्स की चर्चा ज्यादा है। सारे प्रिंसिपल जो है लगभग ह्यूमन बींग्स के लिए बनाए गए हैं। लेकिन जो F.W. Taylor ने प्रिंसिपल्स या टेक्निक्स बनाई है उनका फोकस जो है ह्यूमंस पर ज्यादा नहीं था, ह्यूमन बींग्स को छोड़ करके ह्यूमन बींग्स पे बहुत कम फोकस उन्होंने किया। उन्होंने जो ज्यादा फोकस किया वो किया प्रोडक्शन पे, कि प्रोडक्शन कैसे इंक्रीज होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हेनरी फेयोल में more importance given to human element, example principle of equity, and F.W. Taylor में आप देख सकते हो more importance attach to increasing the production rather than to human element.
Next point is emphasis. तो यहाँ पर ज्यादातर जो है एम्फेसिस था प्रिंसिपल्स पे and theory of general administration पे। साथ ही साथ जो है इन्होंने फंक्शंस, जो 5 फंक्शंस आपने पढ़े हैं, planning, organising, staffing, directing, controlling, वो भी जो है इन्होंने ही, Henry Fayol ने ही डिराइव किए थे, ठीक है, फाइंड आउट किए थे। नेक्स्ट जो है, जो आपके Taylor हैं, इनका ज्यादातर जो एम्फेसिस था वो था standardisation of works and tools, ठीक है, मतलब कि यहाँ पे इनका जो एम्फेसिस था वो टूल्स पे था और स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ वर्क पर था। I think it is clear. Next one is expression. तो एक्सप्रेशन में आप देख सकते हो यहाँ पर इनका जो Henry Fayol है, इनका पूरा कंट्रीब्यूशन किस चीज में था, जनरल थ्योरी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन पे। मतलब कि इनकी जो थ्योरी थी वो जनरल थ्योरी थी एंड हर जगह उसको अप्लाई किया जा सकता है। एंड F.W. Taylor की जो थ्योरी थी, प्रिंसिपल्स थे या टेक्निक्स थे, वो थे साइंटिफिक Management पर, कि मतलब साइंस को यूज करके, साइंटिफिक तरीके यूज करके आप काम कैसे कर सकते हो। And the last point is unity of command. ठीक है, यूनिटी ऑफ कमांड में आप देखो तो Henry Fayol he said कि हमें जो है strictly unity of command follow करना चाहिए, हमारे ऑर्गेनाइजेशन में सिर्फ वन बॉस होने चाहिए। वेयरएज Taylor जो है इस प्रिंसिपल को मानते ही नहीं है, वो यूनिटी ऑफ कमांड को मानते ही नहीं है। वो ये कहते हैं कि एक पर्सन के अंदर सारे जो है क्वालिटीज अवेलेबल नहीं हो सकती, सारी क्वालिटी एक बंदे के अंदर आपको नहीं मिलेगी। इसलिए जो है उन्होंने इंसिस्ट किया फंक्शनल फोरमैनशिप पे। एंड फंक्शनल फोरमैनशिप में आपने पढ़ा ही है कि टोटल 8 बॉस की उन्होंने बात की थी। तो यहाँ पे एक डिफरेंस आप देख सकते हो, Henry Fayol he said 1 boss होने चाहिए and F.W. Taylor he said 8 bosses होने चाहिए। I think all the point of difference to you are clear. Okay, then thanks for watching. This was the last video of this chapter. अगर आपको स्टिल कोई भी डाउट आ रहा है चैप्टर में, किसी भी टॉपिक में, किसी भी पोर्शन में, तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। कमेंट बॉक्स में आप जो है अपनी क्वेरीज मेंशन कर सकते हैं। Thanks for watching. Keep studying, keep rocking. Please like, share and subscribe my channel. Have a good day. Bye bye.